हाय फ्रेंड, नमस्कार। मैं Dr. pradeep kumar भाइयों आपके अपने चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। भाइयों आज मैं आपको जो हमारे भाई बहन शरीर में कमजोरी होना, थकान रहना, भूख ना लगना और बीपी का कम होना, भाइयों इस परेशानी से हमारे भाई बहन काफ़ी बड़े से बड़े डॉक्टरों की दवाई खाते हैं, लेकिन उनको कोई भी आराम नहीं मिलता है और वो काफ़ी परेशान रहते हैं। भाइयों आज मैं उन सभी भाई बहनों के लिए परमानेंट इलाज बताने जा रहा हूँ, जिसको आप ध्यान से समझें और इसका ध्यान से प्रयोग करें। भाइयों अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, बेल घंटी दबाएं, लाइक करें और इस वीडियो को भाइयों ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। भाइयों ये मैं Capsule आपको दिखाने जा रहा हूँ जो भाइयों Becadexamin के नाम से आता है, जिसको ग्लैक्सो फार्मा बनाती है। भाइयों जिन भाई बहनों की अठारह साल से उम्र ऊपर है उनको ये Capsule, एक Capsule सुबह का खाना खाने से पहले और एक Capsule शाम का खाना खाने से पहले खाना है। और भाइयों जिन भाई बहनों की दस साल से और अठारह साल के बीच में उम्र है उनको ये Capsule दिन में केवल एक ही बार खाना है, सुबह खाना खाने से पहले दिन में एक बार। भाइयों ये Capsule आपको एक महीने तक लगातार खाना है। भाइयों इस Capsule को जिस दिन से आप स्टार्ट करते हैं उस दिन से आपको एक काम ज़रूर करना है, आपको रात को सोते टाइम खाना खाने के बाद एक गिलास दूध को गर्म करना है और उसको ठंडा कर लेना है। और भाइयों रात को सोते टाइम खाना खाने के बाद आपको वो दूध पूरा पी लेना है और आपको सो जाना है। तो भाइयों इस Capsule के साथ में आपको दूध ज़रूर पीना है रात को सोते टाइम, और एक महीने आपको लगातार दूध भी पीना है और ये Capsule भी लगातार खाना है। एक महीने बाद आप भाइयों पूरी तरह से ठीक हो जाएंगे। आपकी थकान, कमजोरी, बीपी और भाइयों जितने भी शरीर में कमजोरी के लक्षण होते हैं वो पूरी तरह से इस Capsule से ख़त्म हो जाएंगे। जब भाइयों आप पूरी तरह से ठीक हो जाएं तो आप एक महीने बाद इस Capsule को बंद कर दें। मगर भाइयों जो मैंने आपको दूध पीने का तरीका बताया वो आप आजीवन करते रहें। भाइयों आप इस रात को सोते टाइम जो आप दूध को पियेंगे तो आपका बीपी पूरी तरह से ठीक रहेगा, आपको किसी भी डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ना आपको कोई दवाई खाने की किसी भी तरह की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तो भाइयों मेरा आपसे अनुरोध है, आप इस दवाई को जब बंद कर दें तो जो रात को सोते टाइम गर्म करके ठंडा करके जो मैंने दूध का तरीका बताया है वो आप आजीवन करते रहें। भाइयों ये बहुत सस्ता Capsule है और भाइयों कमजोरी weakness के मामले में भाइयों इससे बढ़िया Capsule कोई नहीं आता है। तो मेरा आपसे अनुरोध है इस Capsule का इस्तेमाल आप ज़रूर करें, बहुत अच्छा Capsule है, बहुत पुराना Capsule है। भाइयों अगर आपको आपको कुछ मुझसे पूछना है तो आप मुझसे कमेंट करें, मैं आपके हर एक कमेंट का जवाब दूंगा। भाइयों इस Capsule का नाम अगर आपको समझ में नहीं आया तो इस Capsule का नाम मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, जहां से आप इसको पढ़कर किसी भी मेडिकल स्टोर से इस Capsule को आप ले सकते हैं। भाइयों वीडियो में जो मैं आपको दवाई दिखाता हूं आपको केवल वही दवाई लेनी है, आपको किसी भी दूसरी कंपनी की दवाई नहीं लेनी है, नहीं से भाइयों आपको कोई भी आराम नहीं मिलेगा और आप पूरी तरह से ठीक नहीं हो पाएंगे। धन्यवाद भाई।